कुकु टीवी अगर वो भी मदद करें तो हम इस काम को आगे बढ़ा सकते हैं पर उनका आचरण देखकर लगता नहीं कि वो आपकी मदद करेंगे सही कहती हो उसे मनाना थोड़ा कटिन है पर शायद इस बात के लिए वो मान जाए वो कैसे? दिखावे में ही सही पर अगर मैं पहल करूँगा तो गाउवालों की मदद के लिए वो भी आगया आएगा हाँ, सही कह रहे हैं अच्छा, अब मैं पंचायद के लिए निकलता हूँ, ठीक है? जी, जल्दी आईएगा ये कहकर शंभू पंचायद की ओर बढ़ गया और गाउवाले भी वहाँ उपस्थित हो चुके थे बाई शंभू, कुछ करो इस समस्या का अगर ऐसा ही चलता रहा, तो खेद बंजर हो जाएंगे हाँ, मैं समझता हूँ, कि समस्या बहुत जटिल है और इसलिए मैं एक प्रस्ताव लेकर आया हूँ कैसा प्रस्ताव, अब बारिश भी करवाओगे क्या ऐसी स्तिती में ठीटोली करना लाबदायक होता है सुकेश अब कम से कम इस विशय पर सही से विचार तो कर पाएंगे सब ठीटोली तो मैं तुम्हारी कर रहा हूँ, क्या प्रस्ताव लाए हो बारिश नहीं हो रही, तो इसमें क्या किया जा सकता है और खेतों में अगर खाट से दिक्कत हो रही है, तो क्या करे सुकेश, हम सब इस दुविधा का उपचार बस बारिश का इंतजार करके नहीं कर सकते तो कैसे किया जाए शंभू शंभू, दो उपचार हैं इसके, पहला ये कि हमें बांध बनाना होगा ताकि बारिश जब हो, तो उसका पानी हमारे पास जमा रहे शंभू, बांध बनाने में कितने पैसे और लोगों की जरुरत होती है, जानते भी हो फिर बढ़िया सवाल, जैसा कि कुम्भ ने कहा कि एक बांध बनाने में पैसे और लोगों की जरुरत है इसलिए हम को छोटे बांध बनाएंगे अपने नदियों पर और पैसे मेरी तरफ से आएंगे और जो पैसे कम पड़ रहे हैं, तो उसकी लिए अगर कोई श्रिमन्त हो इस गाओं में, तो वो आगया है तुम आकेले श्रिमन्त नहीं, मैं भी मदद करूँगा इस बार गाओं की आभार होगा तुमारा सुकेश और दूसरा उपचार क्या है शम्भू? शम्भू, केमिकल खाद के कारण खेतों की उपज कम हो रही है, तो हम प्राक्रितिक बनाएंगे अच्छा, तो हमें अब खाद खरिदने की जरुत नहीं पड़ेगी? अब से प्राक्रितिक खाद तुम सबको मैं दूँगा वाँ शम्भू, क्या खवर सुनाई है हूली आ रही है, इस साल उपच जादा नहीं हुई है, ये बात मैं भी जानता हूँ इसलिए गुजिया और रंग मैं बाढ़ दूँगा लाख लाख शुक्र है इस बात का, कि इस अभागे गाउं में तुम जैसा सज्जन भी है वरना पता नहीं क्या होता हमारा इससे तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं है सुकेश आखिर खाद की खरीदी लोग तुम्हारे पास सही करते थे नहीं नहीं, बस एक ही चीज थोड़ी बिक्ती है मेरे दुकान में और तुम मुफ्त में बाट रहे हो सब चीजे गाउं में तुम भला इसमें मैं कुछ कैसे कह सकता हूँ तब ठीक है, तो सभा आज की यहीं खत्म होती है और सभी लोग खुली की तयारी कीजिए कुम और सुकेश वहाँ से चले जाते हैं सुकेश के चहरे पर नाराजगी भापने के बाद भोलू शंभू से कहता है शंभू, ये सुकेश बोल कर तो बड़े प्यार से गया पर जरा भी खुश नहीं लगता वो अपने अभिमान में मेरी बातों में जो आ गया कोई बात नहीं, इसी बाहने कुछ अच्छा होगा गाउं के लिए हाँ, ये तो मानना पड़ेगा शंभू कि इस नक्चड़े को तुम काफी बहतरीन तरीके से संभाल लेते हो ये तो सब प्रभू की माया है सुकेश आज की सभा से नाखुश कुम से बात कर रहा था भाया, जाने भी दीजे ना आखिर वो शंभू गाउं का भला ही कर रहा है ना अच्छा, बाहर तो मेरे साथ ठाके लगाता है और यहाँ आकर अपने बड़े भाई को ग्यान दे रहा है चुपकर माफ करना भाया अपनी बातों में तो ऐसे खीचता है कि पूछो नहीं उसकी वज़े से अब खाद भी नहीं बिकेगी और तो और होली के रंग मुफ्त में बाट रहा है वो अलग हाँ भाया इसका कुछ तो करना पड़ेगा मतलब? मतलब की बान बनने में तो हम कोई बाधा नहीं लाएंगे लेकिन मेरे पास एक तरकीब है जिससे शम्भू पर कोई कभी भरोसा नहीं करेगा इस घटना के कुछ दिन बाद शम्भू घर के बाहर एक बड़े टीबल पे खाद की पैकेट रख कर खड़ा था अरे भोलू आभार कैसा ये तो बस मेरे पास कुछ अधिक है तो मैं हर किसी में बाट दे रहा हूँ तुम सब ये न सोचो और इसे अपना ही समझ कर लेकर जाओ तुम धन्य हो शम्भू तब ही वहाँ कुम्ब और सुकेश भी आते है अरे भाई वाँ खाट तो बड़ी ही जल्दी बना दी है तुमने खाट तो मैं पिछले वर्षों से ही बना रहा था सुकेश ऐसी सिति में शायद काम आ जाते उसी अंदेशी में बनाए थे अपने खेतों में भी इसी खाट का उप्योग करते हो क्या शम्भू हाँ और इनसे पैदावार अच्छी होती है ठीक है गाउवालों ध्यान रहे शम्भू भाई का इस गाउव पर बहुत बड़ा उपकार है कोई भूलना मत आखिर उसने सब को मुफ्त में खाट जो बाटी है क्यों कुम्ब हाँ भया सही कह रहे हैं तुम दोनों का मेरे प्रतिय बहुत प्रेम लगता है अच्छा लगा मुशे कि तुम दोनों यहाँ है आओ और तुम भी खाट ले लो अरे नहीं नहीं हम ये खाट कैसे ले सकते हैं आखिर हमारे पास वैसे ही इतनी खाट बची है दुकान की हम उसे ही इस्तिमाल करेंगे अगले दिन सुबह भोलू कुछ हडबडाहट में शम्भू के घर आया अरे क्या बात हो गई भोलू शम्भू अनर्थ हो गया सब के खेतों में जो थोड़ी बहुत फसल भी लगी थी रात भर में ही सूख गई ये तुम क्या कह रहे हो जल्दी चलो सब खेतों के पास है हाँ चलो शम्भू और भोलू खेतों के पास पहुचते हैं और देखते हैं कि लोग वहाँ पहले से ही खड़े हैं एक और काफी हरी भरी फसल थी और दूसरी और सूखी सुकेश और कुम्ब शम्भू से कहते हैं ये क्या किया शम्भू तुमसे पहले भी कहा है सुकेश कि शम्भू का नाम मतलो और गाउवालों को भढ़काऊ मत मैंने किसी को भढ़काया नहीं है मैं जब यहाँ आया तो लोगों ने ये बाते मुझे खुद बताई है क्यों कुम्ब हाँ भढ़काया सही कह रहे हैं आखिर ऐसी क्या बात होगी सुकेश ऐसी क्या बात होगी मतलब अपनी आँखों से देख नहीं सकते हो क्या कल जो तुमने किया था उसी का हर्ष्र है ये पर मैंने तो सबको वही खाद दी जो मैं खुद इस्तमाल करता हूँ तो फिर तुम्हारे खेट की फसल इतनी अच्छी कैसे हुई है वो मैं इसका हर्जाना कैसे चुकाओगे अब लोगों के मदद करने का डौंग करते हो चुप हो जाओ सुकेश नहीं बोलू सुकेश बिलकुल सही कह रहा है मुझे इसका हर्जाना भढ़ना ही होगा हाँ पर भरोगे कैसे मेरी फसल बस खाने के लिए परियापत छोड़कर बाकि सारी फसल मैं गावलों की बीच बाढ़तूंगा क्या चकित क्यों हो रहा हो आखिर हर्जाना मैं और कैसे बढ़ सकता हूँ कुछ दिन बीच गए होली में बस दो दिन बचे थे भोलू शम्भू के घर आया था तुम क्यों मुलटकाते हो भोलू हर साल आप गाउं के लिए कितना कुछ करते है हमारी होली में भी हमारे दुख में भी नहीं कर पा रहा सुकेश रंग दोगने दामों में बेच रहा है और मिष्ठान के पैसे नहीं है हमारे पास सब हरी नारायन पर छोड़ दो वही कोई मार्ग दिखाएंगे शंभू यदि भक्ती और प्रेम हो तो तुम्हारी तरह हर परिस्तिती में मुस्कुराते हो यही तो सीख ली है मैंने माया धर से हाँ इनका प्रेम देख कर तो कभी कभी मुझे भी भगवान से नाराजगी हो जाती है तुम सब चिंता ना करो मैं भगवान की संध्या पूजन के बाद उनसे गाउं का सुख मागूंगा ठीक है शंभू अब मैं विदा लेता हूँ यह कहकर भोलू वहां से चला जाता है पूरा गाउं परेशान है और भोलू भी सब प्रभू की कृपा है मैं मंदिर जा रहा हूँ जी जल्दी आयेगा शंभू मंदिर में ध्यान में बैठा था तभी उसे एक आवाज सुनाई दी शंभू शंभू आखे खोलता है प्रभू प्रभू कुछ चिंतित लगते हो आप तो सब जानते हैं प्रभू फिर भी परिक्षा ले रहे हैं न मैं जानता हूँ प्रभू कुछ करिए गाउं में होली आ रही है सब बेरंग हो चुका है मुझे अपने ले कुछ नहीं चाहिए लेकिन गाउंवालों का दुख हरे प्रभू तुम्हारे स्वार्थ रहित भाव को देखकर मैं अतिप्रसन्न हूँ इस बार की होली ऐसी होगी कि पूरे गाउं का दुख उन रंगों में बैच आएगा ए गोविंद, हरी नारायन आपकी आवाज से ही मेरा उद्धार हो गया और आपकी कृपा से पूरे गाउं का बेउद्धार हो गया मुझे क्या करना होगा कृपया मुझे बताएं प्रभू तुम गाउं के पास वाले गुफा में कल भोर होते ही चले जाना वहाँ तुम्हें एक कलश मिलेगा उसका पानी यदे तुम जलती हूलिका में डालोगे तो उसके भाप से उत्पन हुए बादल पूरे गाउं को खुशाल कर देंगे जैसा आप कहें प्रभू इस भक्त का आपको कोटी कोटी नमन भगवान का अशिरवात पाने के बाद शंभू उन्हें नमन करके चला गया और बड़ी खुशी से पूरे गाउं वालों को बुला कर ये सूचना देने लगा शंभू बड़े खुश नजर आ रहे हो भरोसा नहीं कर पाओगे कुछ ऐसा हुआ है शंभू सब को पूरी बात बताता है और सब वैसला करते हैं कि वो भोर होते ही वहां जाएंगे सुकेश ये सुनकर बिलकुल भी प्रसन्न नहीं था वो कुम्ब के साथ उसी रात उस गुफा में चला गया भाईया आप ये क्या कर रहे हैं सुयम भगवान नहीं कहा है फिर भी आप ये महापाप कर रहे हैं भाईया मैं पापी हूँ इसमें कोई दोराय नहीं है तू मेरा भाई है और मेरी मदद करना तेरा फर्ज बनता है अब फावड़ा चला मू नहीं जी भाईया अगर वो कलश सही में निकला तो हम क्या करेंगे तो हम उस कलश को यहां से ले जाएंगे और शंभू की पूरी जमीन के बदले में उसे ये कलश देंगे तब मेरी पराबरी का इस गाओं में कोई नहीं होगा कुम्ब मू लटका कर सुकेश की बात मान लेता है दोनों सुबह होने तक खोदते रहते हैं फिर उन्हें एक सोने का कलश दिखाई देता है निकाल इसे कुम्ब बस भाईया अब और नहीं इसके आगे आपको जो करना है आप खुद कीजिए ये कहकर कुम्ब वहां से चला गया शह जाता है तो जाए मुझे क्या जैसे ही सुकेश उस कलश को छूता है एक तेज रोशनी निकलती है और एक गरुड प्रकट होता है और सुकेश को पंजो से मार कर भगा देता है तभी उस गुफा से बाहर भागते हुए सुकेश पहुचता है और उसे शम्भू, भोलू, कुम्ब और अन्यगाओं वाले मिल जाते है ये कहकर कुम्ब उने सारी बातें बता देता है कि कैसे सुकेश ने ही शम्भू के खाद में कुछ मिलाया था और कैसे आज वो कलश चुराने आया था धन्यवाद सुकेश ये तुम क्या कह रहे हो इतना बड़ा पाखंड किया है मैंने और तुम धन्यवाद कह रहे हो धन्यवाद इसलिए कि तुमने इतनी मेहनत की और हमें कलश जाते ही मिल गया और जहां तक सवाल रहा तुम्हारी सजा का तो गरण महराज ने तुम्हें सजा दे ही दी है आओ हमारे साथ तुम भी होली मनाओ और अपने अंदर के पापों का नाश करो वो लोग सुकेश को छोड़ कर कलश लेने गुफा में चले जाते हैं और कलश लेकर बाहर आ जाते हैं सुकेश सब के आगे हाथ जोडता है और सबने जैसा बताया गया था ठीक उसी तरह होली का में उस कलश से पानी डाला गने बादल जमा होने लगते हैं और जैसे ही होली का जल जाती है वहां सतरंगी रंगों की बारिश होने लगती है और फसल जी उड़ती है लोग उस रंगों की बारिश में ने दुखों का और बुराईयों का नाश करते है चंदनपुर नाम का एक गाउँ था जहां हीरा का परिवार रहता था हीरा के परिवार में उसके दो वेटे भुवन और मोहिद और उसकी बूर्षी मा थी हीरा की पत्नी लक्ष्मी बीमार रहती थी हीरा शादी से पहले पूजा नाम की एक लड़की से प्रेम करता था लेकिन हीरा की मा ने हीरा की शादी लक्षमी से करा दी हीरा को ना लक्षमी से लगाव था और ना ही अपने दोनों बेटों से हीरा आज काम से लोटते समय लक्षमी की दवा ले आना हीरा लक्ष्मी की दवा लेकर नहीं आया और कुछ तिनों बाद लक्ष्मी स्वर्ख सिधार गई हीरा को अब अपनी पुरानी प्रीमी का पूजा से शादी करने का मौका मिल गया उधर पूजा का पती बीमार रहता था इसलिए पूजा ने भी अपने पती को छोड़ दिया हीरा बेटा दूसरी शादी जरा सोच समझ करकर न तुम्हारे दोनों लड़के भी छोटे हैं नए पतनी पता नहीं उनके साथ कैसा विवहार करेगी हीरा ने पूजा से शादी कर ली पूजा के घर आते ही हीरा के बच्चों और हीरा की मा के बुरे दिन शुरू हो गए ठंड के दिन थे पूजा रात में घर का दर्वाजा बंद कर लिया कर दी भूवन और मोहित को कड़क ठंड में अपनी दादी के साथ बाहर खुले में सोना पड़ता दादी हम घर के अंदर क्यों नहीं सोते हैं रात भर ठंड लगती है हमारी नीन भी पूरी नहीं हो पाती बस कुछ ही समय की बात है बच्चों होली आजाएगी तब ठंड चली जाएगी फिर हम आराम से सो पाएंगे होली आई तो घर घर गुजिया का सामान तयार होने लगा भूवन और मोहित की सौतेली मा ने भी देसी घी में गुजिया बनाई लेकिन भूवन और मोहित गुजिया लेने पहुचे तो पूजा ने उनके हाथ पर डंडा मारा ओ बीमार मा के कपूतों एक भी गुजिया छू मत लेना परना हाथ तोड़ दूँगी ये गुजिया होली पर मेरे माय के जाएगी भूवन और मोहित बेचारे आख में आसू लिये अपनी दादी के पास पहुचे और रोने लगे रो मत बच्चों मैं तुम दोनों के लिए गुजिया बना दूँगी दादी अपनी जान पहचान के एक दुकानदार से उधार में गुजिया का सामान ले आई और गुजिया बनाने लगी अंत में गुजिया भरने के लिए गुजिया मशीन की जरूरत थी मोहित ज़रा अंदर से गुजिया मशीन मांग लाओ मोहित जब गुजिया मशीन लेने पहुचा तो उसकी सोतेली माने उसे डाट दिया बुढ़िया जब सारा सामान कहीं से ले आई तो गुजिया मशीन मुझसे क्यों मांग रही है अपनी गुजिया मशीन भी ले आए मोहित ने जाकर सारी बात अपनी दादी को बताई दादी नई मा गुजिया मशीन नहीं दे रही है कोई बात नहीं बेटा, एक पुरानी गुजिया मशीन कबाडे में पड़ी होगी हमें वही ढूननी पड़ेगी भोवन और मोहित ने दादी के साथ मिलकर कबाड़े से पुरानी गुजिया मशीन ढून निकाली होली से एक दिन पहले राद भर मोहित और भोवन ने अपनी दादी के साथ गुजिया भरवाई और बनाई गुजिया तैयार है कल सुबह हमें ने खाएंगे सुबह जब भुवन और मोहित उठे तो उन्होंने देखा दादी अभी तक सो रही है मोहित दादी तो जल्दी उड़ जाती है आज अभी तक क्यों सो रही है मोहित और भुवन ने दादी को बहुत उठाया लेकिन दादी दुनिया छोड़ कर जा चुकी थी भोली के बाद हीरा कुछ महीनों के लिए काम करने शहर चला गया पूजा ने मौका देखकर मायके से अपने भाईयों को बिला लिया और भुवन मोहित को घर से बाहर निकाल दिया नई माँ हमें घर से बाहर मत निकालो हम कहा जाएंगे क्या खाएंगे पूजा ने दादी की बनाई गुजिया मोहित और भुवन को पकड़ा दी और बोली दो चार दिन तुम्हारा इन गुजियों से काम चल जाएगा आगे तु भीख मांगो या चोरी करो मुझे कोई मतलब नहीं मोहित और भुवन पेचारे गुजिया लेकर गाउं से बाहर आ गए उन्होंने एक पेड के नीचे जोपड़ी बना ली जब तक हमें कोई काम नहीं मिल जाता हमें इन गुजियों से काम चलाना पड़ेगा हम बस एक एक गुजिया रोज खाएंगे भुवन और मोहित ने जब गुजिया दांतों से काटी तो गुजिया कती ही नहीं उन्हें लगा कि उन्होंने किसी ठोस चीज को मुँ में रख लिया है ये गुजिया इतनी ठोस कैसे हो गई भुवन ने जब गुजिया के ऊपर का मैदा हटाया तो गुजिया के अंदर मसाले की जगे सोना था भुवन और मोहित ने बाकी गुजियों से भी मैदा हटाया सभी गुजियों में सोना निकला लगता है दादी जाते जाते अपना आशिरवाद हमें दे गई है मुझे तो लग रहा है दादी ने हमसे जो पुरानी गुजिया बनाने वाली मशीन ढुणवाई थी उसमें ही कुछ जादू था वो मशीन तो घर पर ही पड़ी होगी हमें वो मशीन वापस ले आना चाहिए मोहित और भुवन अपने घर पहुँचे पुजा ने मशीन उठाकर मोहित और भुवन की तरफ फैंक दी लो अपनी दादी का कबाड़ा ले जाओ मोहित और भुवन ने गुजिया मशीन से और गुजिया तयार की और उनसे निकला सोना बेच कर जल्द ही गाउं में सबसे अमीर बन गए उधर हीरा को शहर में शराब पीने की लट लग गई थी वह गाउं लोटा तो उसकी हालत बहुत खराब थी घर का सामान और पुजा के गहने बेच कर उसने सारे पैसे बरबाद कर दिये और बीमार होकर खटिया पर पड़ गया ये तो बीमार होकर मरने का इंतिजार कर रहे हैं इनसे तो कुछ होने वाला है नहीं अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा ये दोनों मुहत और भुवन चालाकी से सोना देने वाली गुजिया मशीन मुझ से ले गए और अब सोना बेच बेच कर अमीर हो गए हैं अब ज़र सेहर मिला दिया उपर से हुश्पुदार और देखने में सुन्दर जहरीली गुजिया लेकर भभुवन और मोहित के पास पहुची भुवन और मोहित अब तुम दोनों बड़े आदमी बन गए हो कभी अपने गरीब माबाप को भी याद कर लिया करो एक साल बीतने जा रहा है इस बार होली पर पता नहीं क्यों मुझे तुम दोनों और तुम्हारी दादी की बहुत याद आ रही है मैंने और तुम्हारे पिताजी ने मिलकर देशी घी की स्वादिष्ट गुजिया बनाई है हम करीबों के तरफ से ये छोटी सी भेट स्विकार करो मोहित और भुवन ने जब अपनी सौतेली मा को इस तरहें मीठी मीठी बातें करते देखा तो वे समझ गए कि दाल में कुछ काला है मा हम आपके हाथों की स्वादिष्ट गुजिया खाएंगे तो जरूर लेकिन पहले आप एक गुजिया खाकर दिखाईए मैं तो घर से खाकर आई हूँ मैं खाकर क्या करूंगी नहीं मा आपको पहले कम से कम हमारे हाथ से एक गुजिया तो खानी पड़ेगी पूजा को लगा कि मोहित और भुवन उसके गुजिया खाए बिना खुद गुजिया नहीं खाएंगे तो उसने सोचा कि वह गुजिया दिखाने के लिए मूँ में रख लेगी लेकिन अंदर नहीं निगलेगी और घर से बाहर जाकर थूख देगी लेकिन जब पूजा ने गुजिया खाई तो उसे जोर का फंदा लग गया और गुजिया गले के अंदर अटक गई खास्ते खास्ते पूजा का बुरा हाल हो गया था मोहित ने पूजा को पानी पिला दिया जहरेली गुजिया पेट में पहुँचते ही पूजा का काम तमाम हो गया मिनाक्षी और गुजन एक दूसरे के पड़ोसी थे दोनों में बहुत प्यार महबत था उनके घर के सामने से कही फेरी वाले गुजरते थे मिनाक्षी जब भी कुछ खरीदती तो गुजन को आवाज जरूर लगा देती गुजन अरियो गुजन गोभी वाला आया है मातर दस रुपे किलो गोभी बेच रहा है तुम भी ले लो फिर कहोगी कि बताया नहीं इसी तरह गुजन भी जब कुछ खरीदती तो मिनाक्षी को बुला लिया कर दी एक दिन दुपेहर में एक मटर बेचने वाला आया ता जी हरी मटर ले लो मटर वाला तीस रुपे किलो मटर मिनाक्षी अपने घर से बाहर आकर मटर देखने लगी ले लो बैन जी एकदम कच्ची मटर है कली खेट से तोड़ी है ठीक है एक किलो तोल दो मिनाक्षी ने हमेशा की दरह गुजन को आवाज दी गुजन ओ गुजन मटर वाला आया है अच्छी मटर है लेना है तो आ जाओ संयोग से गुजन उस दोपहर रजाई ओड़ कर गहरी नीन में सो रही थी मिनाक्षी के कई बार आवाज देने पर भी जब गुजन बाहर नहीं आई तो मिनाक्षी ने अपने लिए मतर खरीद लिये और मतर वाला चला गया शाम को जब मिनाक्षी सबजी बनाने के लिए मतर चीलने बैठी तो उसके होश उड़ गए मतर में से सोने के दाने निकल रहे थे उसी समय मिनाक्षी का पती शुभम ड्यूटी से लौट कर आया शुभम स्वार्थी और लालची किस्न का इंसान था सोने के मटर के दाने देखकर वह बहुत खुश हुआ अरे वाह हम तुम माला माल हो गए तुमने एक किलो मटर ही क्यों खरीदी कम से कम तस बारा किलो मटर खरीद लेती मुझे क्या पता था कि मटर में से सोने के दाने निकलेंगे पता होता तो ज्यादा खरीद लेती मिनाक्षी के पती ने पूरे गाउं में अपने अमीर होने का खूब दिखावा किया जब गुंजन को पता लगा कि मिनाक्षी ने ऐसे मटर खरीदे हैं जिसमें से सोना निकला है तो वा मिनाक्षी के घर पहुँची क्यों मिनाक्षी तुमने मटर अकेले अकेले खरीद लिये मैं जब भी कुछ खरीदती हूँ तो हमेशा तुम्हें आवाज लगाती हूँ मैंने तुम्हें आवाज दी थी लेकिन तुम घर से बाहर ही नहीं निकली शायद तुम सो रही थी अच्छा हाँ मैं परसो दोपहर थोड़ा सा सो गई थी मुझे लगा कि तुमने जान बूच कर मुझे नहीं बुलाया मुझे माफ करना कि वा मटर वाला कभी दोबारा आए तो मैं भी उससे मटर खरीदूंगी गुंचन जब घर पहुँची तो गुंचन का पती उससे बोला अब पता लगी तुम्हें अपनी मिनाक्षी बहन की असलियत तुम तो कहती थी कि मिनाक्षी बहुत अच्छी है अब देखा कैसे वो सोने की मटर अकेले खरीद कर बैठ गई हमेर गलत वहमी हो गई है मिनाक्षी ने मुझे आवाज दी थी लेकिन उस दोपहर नीन में होने की कारण मैं मिनाक्षी की आवाज सुन ही नहीं पाई थी मैं नहीं मानता वो जोट बोल रही है उसने तुम्हें इसलिए नहीं बुलाया क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसके साथ साथ हम लोग भी अमीर हो जाएं उधर मिनाक्षी का पती शुभम काम धन्दा छोड़कर घर बैठ गया था और हमेशा सोने के मटर के दानों की रखवाली करता रहता था मिनाक्षी उससे बोली क्यों नहीं हम आदे किलो मटर गुंजन की घर दे आएं हमारे साथ उन लोगों की घर भी सुक सम्रिद्धी आ जाएगी तो इसमें बुरा क्या है क्या तुम पूरी पागल हो गई हो आदे किलो सोने की मटर गुंजन के घर दे आओगी अरे इन मटर के दानों से मुझे पूरा जीवन गुजारना है अगर आदे मटर के दाने तुमने गुंजन को दे दिये तो मुझे आदे जिन्दगी काम करना पड़ेगा इसलिए आदे किलो मटर गुंजन को देने की बाद बिलकुल भूल जाओ एक दिन गली में एक और मटर बेचने वाला आया इस बार गुंजन के पती ने उसे पकड़ लिया और उसके सारे मटर खरीद लिये मटर कम से कम पच्चास किलो थे गुंजन और उसके पती ने मटर चीलने शुरू किये लेकिन किसी भी मटर में सोने के दाने नहीं निकले गुंजन की घर पचास किलो मटर का कोई काम तो था नहीं इसलिए वह पड़े-पड़े खराब होने शुरू हो गए क्यों ना मैं कुछ किलो मटर मिनाक्षी को दे आऊं यहां तो ये खराब ही हो जाएगी गुंजन ने एक बोरी में मटर भरी और कुछ मटर मिनाक्षी को दे आई मिनाक्षी गुंजन के वेभार पर बहुत खुश हुई उसने मन में ठान लिया कि वह किसी भी तरहे आधे किलो सोने के मटर गुंजन को दे कर रहेगी मिनाक्षी बाजार जाकर हरे और गोल्डन कलर का पेंट खरीद लाई उसने आधे किलो हरे मटर पर गोल्डन पेंट कर दिया एक सुबह जब उसका पती टॉयलेट में था तो मिनाक्षी ने जल्दी से आधे किलो सोने के मटर के दाने उठाए और उसकी जगे अपने पेंट किये हरे मटर के दाने रख दिये दुपहर में वह अपने पती से बोली सुनिये जी मैंने साधरान मटर की सबजी बनाई है सबजी थोड़ी ज्यादा बन गई है कुछ सबजी मैं गुंजन की घर देकर आना चाहती हूँ शुभम ने भगाने में देखा तो उसे हरे मटर दिखाई दिये क्योंकि मिनाक्षी ने सोने के मटर पर हरा पेंच कर दिया था इस तरह मिनाक्षी ने अपनी चतुराई से आधे किलो सोने के मटर गुंजन के घर पहुँचा दिये गुंजन और मिनाक्षी में पहले जैसी गहरी दोस्ती हो गई मिनाक्षी एक बात बताओ जब तुम्हारे पती को पता लगीगा कि आदे मटर के दाने सोने की नहीं साधारण है तो तुम उन से क्या कहोगी कह दूँगी कि मुझे क्या पता हो सकता है मटर वाले ने हरे मटर के दानों पर गोल्डन पेंट करके हमें उल्लू बना दिया हो